आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज गोरख बूटी की बात करेंगे। गोरख तंबाकू भी कुछ लोग कहते हैं। amaranthaceae फैमिली का प्लांट है Aerva_lanata। सुंदर इन्फ्लोरेसेंस की स्थिति में आप इसको देख पा रहे होंगे। मित्रों, कई प्रकार की बीमारियों में इसका हम उपयोग करते हैं और आज हम बात करें asthma की। asthma और लंग्स की वीकनेस से जुड़ी हुई समस्याएं जो होती हैं, उसमें लंग्स के अंदर कफ जम जाता है, सांस लेने में समस्या आती है और जो हमारा विंड पाइप होता है उसमें स्वेलिंग होने के कारण सांस लेते समय रैटलिंग साउंड भी आता है, अलग ही प्रकार की आवाज़ भी आती है और सांस को लेने में समस्या होती है और कई बार ये समस्या रात के समय बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। कंजेशन इतना होता है कि हमारा ऑक्सीजन लेवल भी डाउन हो जाता है, घबराहट हो जाती है। ऐसी समस्याएं लंग्स की वीकनेस की होती हैं और लंग्स में जब कफ ड्राई होकर जम जाता है तो उसे निकालना भी पड़ता है और लंग्स को मजबूती भी देनी होती है। तो मित्रों, आप क्या कर सकते हैं, आप इस बूटी का सुखाकर इकट्ठा कर लीजिए और इसका धूमन हमें लेना चाहिए। इसके धूमन लेने से कफ पतला होकर लंग्स से बाहर निकल जाता है। साथ ही साथ आप इस बूटी का काढ़ा बनाकर सेवन भी कीजिए। पित्त और वात दोनों प्रकार की समस्या को ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, इसकी पूरे प्लांट का आप पंचांग का डिकॉक्शन बनाकर सेवन करते हैं तो डाईयूरेटिक एक्टिविटी इसकी होती है, मूत्रल का कार्य करता है, एंटी यूरोलिथिएटिक एक्टिविटी भी होती है। kidneys के अंदर या हमारे यूरिनरी सिस्टम के अंदर कहीं भी अगर स्टोन की समस्या है वो ठीक हो जाती है और आसानी से ये जब पित्त का शमन हो जाता है तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स को भी ठीक करने वाला होता है, अल्सर healing में भी सहायक होता है। इसकी जड़ को आप एक्सट्रैक्ट कर लीजिए, इसकी जड़ को आप निकाल लीजिए और जड़ का जब आप काढ़ा बनाकर सेवन करते हैं तो कई प्रकार के न्यूरोमस्कुलर प्रॉब्लम्स को ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, ये औषधि देखने में भले ही आपको वीड लग रही हो, लेकिन कई प्रकार के असाध्य रोगों में इसकी भूमिका होती है। मित्रों, pneumonia हो जाए या बार-बार बुखार आपको हो रहा है, लंग्स आपके वीक हैं, बदलते हुए मौसम में बुखार लगातार जब इम्यूनिटी वीक हो जाती है बन जाता है। कुछ व्यक्तियों में वात और पित्त और कफ इन तीनों का डिसबैलेंस होने के कारण बहुत फ्रीक्वेंटली उनमें टाइफाइड होने की जो समस्या हो जाती है उनको भी ठीक करने का कार्य करता है। ये लीवर से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं उनको ठीक करते हुए टाइफाइड का शमन करता है। मित्रों, टाइफाइड में इम्यूनिटी हमारी इतनी कमज़ोर हो जाती है, बार-बार एंटीबायोटिक्स खाते-खाते हमारा जो इंटेस्टाइन का बायोटा काफ़ी डिस्टर्ब हो जाता है, हमारा डाइजेशन बहुत वीक हो जाता है और डाइजेशन जब वीक हो जाता है तो हम कितने भी न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स का इस्तेमाल कर लें, हमें इम्यूनिटी बढ़ाने में सहायक नहीं होते हैं। तो हमें इंटेस्टाइन के बायोटा को बढ़ाने की आवश्यकता पड़ती है। आप ये जो एपिकल पोर्शन देख रहे हैं इन्फ्लोरेसेंस के साथ कोमल पत्र, इनका भी काढ़ा बनाकर सेवन कर सकते हैं। काढ़े को धीमी आंच पे या फिर मैं कहूँ लो फ्लेम पे पकाना चाहिए और पकाने के बाद शहद मिलाकर सेवन करना चाहिए। एक समय में काढ़े के इस्तेमाल के लिए आप आठ से दस पत्र ले सकते हैं और डेढ़ गिलास पानी में धीमी आंच पर इसको पकाइए। आधा होने के बाद छान कर शहद मिलाकर सेवन कर लीजिए। दिन में दो बार इसका काढ़ा पर्याप्त होता है। pneumonia की समस्या, asthma की समस्या, टाइफाइड की समस्या और कई प्रकार के लीवर से जुड़ी हुई समस्याएं आसानी से ठीक हो जाती हैं। kidneys का फिल्ट्रेशन बढ़ाने का कार्य करता है। ब्लड प्यूरिफिकेशन में हमारे ब्लड को साफ़ करने में भी विशेष सहायक होता है। मित्रों, आर्थराइटिस, रूमेटिक आर्थराइटिस, शरीर के अंदर इन्फ्लामेशन, एलर्जी का बना हुआ रहना, स्किन में रैशेज हो जाना और एक्जिमा की भी समस्याएं धीरे-धीरे शरीर के शोधन जब होना स्टार्ट हो जाता है तो वो भी आसानी से ठीक हो जाती हैं। आप इसको कई प्रकार से अपने स्वास्थ्य के संवर्धन के लिए उपयोग में ला सकते हैं। मित्रों, gorakhbooti Aerva_lanata amaranthaceae का प्लांट है। डाइजेस्टिव प्रॉब्लम हमारे लंग्स के लिए, हमारे लीवर के लिए, हमारी kidneys के लिए महान उपयोगी ये प्लांट है। अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए आप जड़ी बूटियों की जानकारी लेते रहें, इनको शेयर करते रहें अपने सगे संबंधियों, रिलेटिव्स, फ्रेंड्स, उन सब के स्वास्थ्य के लिए। और इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह साढ़े छः बजे हम लोग फिर एक नए प्लांट के साथ आपसे चर्चा करेंगे। कि शंकाएं हैं वो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और आपकी शंकाओं के समाधान के लिए ईमेल करके और अधिक जानकारी भी ले सकते हैं। आप सभी का धन्यवाद। प्रणाम, नमस्कार।